नमस्कार दोस्तों, स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel kuwal Education में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि जो स्टूडेंट CET स्नातक लेवल का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उन्हें कब पहुंचना है, क्या-क्या गाइडलाइन, क्या-क्या उनके लिए महत्वपूर्ण नियम है, वो एक बार हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप सभी जो स्टूडेंट या जो भाई बहन एग्ज़ाम देने जा रहे हैं CET स्नातक लेवल का, उन सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि वो एक अच्छा स्कोर ले, एक अच्छा स्कोर प्राप्त करें इस एग्ज़ाम में जो 7 और 8 जनवरी को होने वाली है। ठीक है, तो हम इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण नियम या कुछ महत्वपूर्ण बातें देखने वाले हैं। तो अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं, तो पहला टॉपिक अपने पास में है कि परीक्षा प्रारंभ होने के निर्धारित समय से 1 घंटा पहले तक परीक्षा केंद्र में परीक्षार्थी को प्रवेश की अनुमति होगी। मतलब जैसे आपका एग्ज़ाम 9 बजे से है, आपका एग्ज़ाम 9 बजे से है तो आपका जो सेंटर है वहाँ पे एंट्री 8 बजे तक होगी। 8 बजे के बाद में एंट्री बंद हो जाएगी, आपकी एंट्री नहीं होगी। तो आप क्या करें कि 8 बजे जैसे जिस समय आपका एग्ज़ाम है तो उससे 1 घंटे पहले आपको क्या करना है, अपने सेंटर पे पहुँचना है। ठीक है, आपको 1 घंटे पहले आपको सेंटर पे पहुँचना है। सेंटर पे पहुँचना क्या मतलब 1 घंटे पहले तक आपकी एंट्री होगी, उसके बाद में एंट्री बंद हो जाएगी। आगे बात कर लेते हैं अपन, परीक्षा प्रारंभ होने के नियत समय से 1 घंटा 30 मिनट पहले आपको परीक्षा केंद्र पर पहुंचना है। मतलब जैसे आपकी एग्जाम 9 बजे से है, मैंने कहा 8 बजे तक तो आपकी एंट्री होगी, उससे भी आधे घंटे पहले मतलब आपको जैसा 7:30 बजे के आसपास वहां पे पहुंचना है। और वहां पे आपका जो समय की एक सूची रहती है उसमें आपको अपना रोल नंबर देखना है, आपका रूम नंबर देखना है। उसके बाद में जैसे ही एंट्री स्टार्ट होती है तो आपको क्या करना है, अपनी एंट्री करवानी है। ठीक है, इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, जैसे आप जैसे हर एग्जाम देते हैं तो जैसे आ, कोई भी ऐसा मेटल से संबंधित कोई भी आभूषण जैसे नाक में, कान में, हाथों में ऐसा कुछ भी नहीं पहन के जाए। इसके अलावा गवर्नमेंट ने कहा है कि स्वेटर्स मतलब गर्मी सर्दी को देखते हुए आप गर्म कपड़े पहन सकते हैं। इसका मतलब ये है कि उसमें मेटल की ऐसी कुछ चीज़ नहीं होनी चाहिए। आप नॉर्मल ऐसे कपड़े पहन सकते हैं जैसे जिसमें चेन नहीं हो, बिल्कुल सादा सिंपल जो वाला आता है ना वो पहन के जा सकते हैं। नहीं बाकी आप जिसमें चेन हो, बड़े बड़े बटन हो, तो फिर क्या वहाँ पर जाने के बाद में प्रॉब्लम्स होती है, वो आपको उनको हटाने के लिए कहते हैं, तो फिर आपको उसी समय कुछ ना कुछ और इंतजाम करना होता है। तो इन चीज़ों का आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। आगे अपन बात कर लेते हैं, मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि इससे पहले जितनी भी एग्जाम्स आपने दी है उनमें ऐसा था कि आप मास्क लगाकर जाएं या नहीं लगा के जाएं, आपका मास्क का कोई नहीं था। पर अब वापस से कोविड आ रहा है तो आपको इसमें कंपलसरी दिया है कि आपको क्या करना है, मास्क लगाकर सेंटर पे जाना, मास्क लगाकर आना है। कंपलसरी है कि आपको मास्क लगा के जाना है। मास्क भी आपको ट्रांसपेरेंट वाला जो आता है डिस्पोजल वो लगा के जाना है। ठीक है, वो क्या है, सही रहता है आपके लिए। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी चीजें आपको वहां पे लेके जानी है। पहला है ई admit card, ये सबको पता है कि admit card लेके जाना है आपको। इसके अलावा 2.5 सेंटीमीटर 2.5 सेंटीमीटर की नवीनतम रंगीन फोटो लेके जानी है, मतलब आपको इसके साथ में admit card के साथ में आपको अपनी फोटो भी लेके जानी है। नीली स्याही का पारदर्शी बॉल पेन, ठीक है, ट्रांसपेरेंट पेन लेके जाना जिसमें एक साइड से दूसरी साइड विजिबल हो, आ, वो पेन आपको साथ लेके जाना है। फोटोयुक्त पहचान पत्र जिसमें आप जैसे मतदाता पहचान पत्र ले जा सकते हैं, आधार कार्ड ले जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हैं, पैन कार्ड ले जा सकते हैं, जिसमें आपकी फोटो हो वो आपको लेके जाना है साथ में, ठीक है। इसके अलावा PAN card, passport size licence आदि में से आपको कोई भी एक लेके जाना है जिसमें आपकी फोटो हो, ठीक है। इसके अलावा पहचान प्रमाण पत्र की छाया प्रति मान्य नहीं है। जो आप डॉक्यूमेंट्स लेके जाएंगे वो आपको ओरिजिनल लेके जाना, उसकी फोटोकॉपी आप नहीं लेके जा सकते, आपकी फोटोकॉपी वैलिड नहीं है, ठीक है। जो भी आप पहचान पत्र या मतलब जो आपका फोटोयुक्त पहचान पत्र लेके जाएंगे वो आपको ओरिजिनल लेके जाना है वहाँ पे अपने सेंटर में। आगे कुछ मेन बातें हैं, ये बातें आपको ध्यान रखनी है कि जैसे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो जितने क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं सब क्वेश्चंस को करना है, छोड़ना कोई भी क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि जब नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो हम क्वेश्चन क्यों छोड़ के आए। हो सकता है कि तुक्का लग जाए, अपना क्वेश्चन बैठ जाए, तो अपने को नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं, तो अपने को जितने क्वेश्चन है कंप्लीट 150 क्वेश्चन है, 150 के 150 क्वेश्चन आपको करके आने हैं, चाहे वो क्वेश्चन आपको आए तो सही, नहीं आए तो सही। इसके अलावा आपको समय जो मिलने वाला है 3 घंटे का समय मिलने वाला है, ठीक है। एक बार फिर से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके एग्जाम के लिए। और अगर वीडियो अच्छा लगा है, सेशन अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर दे दोस्तों और बेल आइकन प्रेस कर दे चैनल की, उससे क्या होगा, इसी प्रकार की और भी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी दोस्तों। Thank you so much guys, thank you.